Hello dear friends, welcome to my channel. तो वीडियो में ssc stenographer grade C and D examination का जो एप्लीकेशन स्टेटस जारी कर दिया गया है। तो जैसा कि आप लोग वेट कर रहे थे एप्लीकेशन स्टेटस का ईस्टर्न रीजन का, एंड फाइनली देखिए आप लोग यहाँ पर know your status of stenographer grade C and D examination 2020। तो आप लोग का जो ईस्टर्न रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस जारी कर दिया गया। तो आपको चेक करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल जो गूगल पर जाना है, वहाँ पर S S C E R dot O R G जो कि एस एस सी का जो ईस्टर्न रीजन का ऑफिशियल वेबसाइट उसको वहाँ पर सर्च करना है। और सर्च करने के बाद इस तरह जो आपका स्क्रीन पर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आपका जो छब्बीस अक्टूबर को यहाँ पर कल आने इसको अपलोड किया गया है, तो इसको आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने का यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन आईडी अगर आपके पास फिलहाल अवेलेबल है तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी इंटर कीजिए। उसके बाद सम करके नेक्स्ट कर दोगे तो आपके पास जो है आपका date of exam, reporting time and किस सिटी में आपका एग्जाम पड़ा है वहाँ पर आपका शो हो जाएगा। एंड फिलहाल अगर आपके पास अभी रजिस्ट्रेशन आईडी अवेलेबल नहीं है तो कैंडिडेट्स नेम इंटर कीजिए। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ जो अपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिलअप किया था उसमें जो डेट ऑफ बर्थ है आपका वो इंटर कीजिए। उसका नीचे सम करके नेक्स्ट कर दोगे तो आपका वहाँ पर जो है वही चीज़ आपका जो है reporting time, date of exam and exam city जो है आपका वहाँ पर शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स एसएससी का जो भी स्टूडेंट ssc stenographer का एग्जाम देने जा रहे हैं अपना जो है एप्लीकेशन स्टेटस ईस्टर्न रीजन का देख सकते हो। आपका एप्लीकेशन स्टेटस का जो लिंक है उसको एक्टिव कर दिया गया। तो फ्रेंड ssc stenographer या एसएससी की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस आप लोग के लिए आता है तो मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट के साथ। Thank you.